प्रदेश में कोरोना संक्रमण के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। प्रदेश में फिर कोरोना के ग्यारह हजार दो सौ चौहत्तर मरीज मिले हैं। कुल तिरासी हजार छह सौ चौरानवे सैंपल की जांच में इतने मरीज मिले हैं। इस तरह संक्रमण दर तेरह फीसदी रही। कोरोना की तीसरी लहर में प्रदेश में 26 दिसंबर के बाद से मरीजों की संख्या बढ़ने के साथ ही संक्रमण दर भी लगातार बढ़ रही है। होम आइसोलेशन में रहकर स्वस्थ हुए प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने कहा कि जिनको वैक्सीन लग गई है उन्हें कोरोना के इस नए वेरिएंट का ज्यादा प्रभाव नहीं हो रहा है, इसलिए हमारी सरकार लगातार वैक्सीनेशन का कार्य कर रही है।
पिछले 24 घंटे में मध्य प्रदेश में लगभग 11,274 पॉजिटिव केस आए हैं कोरोना के। अब टोटल मिलाकर मध्य प्रदेश में इकसठ हजार तीन सौ अट्ठासी हमारे एक्टिव केस हैं। ये जरूर संतोष की बात है कि हॉस्पिटलाइजेशन कम है। मैं स्वयं भी कोरोना पॉजिटिव हुआ था, पर मैं होम आइसोलेशन में ही ठीक हुआ हूं। और ये बीमारी की जो इंटेंसिटी कम है, इसका सीधा-सीधा कारण वैक्सीन है। जिनको वैक्सीन के दोनों डोज लगे हैं उनको यदि संक्रमण हो भी रहा है तो बीमारी की इंटेंसिटी ज्यादा नहीं है। इसलिए हमारी सरकार वैक्सीनेशन पर पूरी तरह से फोकस की है। जिस जिस सेगमेंट की एलिजिबिलिटी है उन सबको वैक्सीन लग सके, समय से लग सके, ये हमारा पूरा प्रयास है और उसमें हम सफल भी हो रहे हैं।
वीडियो को लाइक और शेयर करें। mradubhashi से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।